दोस्तों अगर मेरे पास पैसा होता ना तो मैं आपको उधार देता, लेकिन अभी नहीं दे सकता क्योंकि चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ है और पैसे नहीं आ रहे हैं, ठीक है। खैर, हम बात कर रहे हैं हाइपोथेटिकल कंडीशन की, मतलब कि हम बात कर रहे हैं कि अगर मेरे पास ऐसा होता, अगर मेरे पास पैसा होता, अगर मेरे पास टाइम होता। दोस्तों हम इस प्रकार की बात कर रहे हैं, ठीक है। सुन के तो अच्छा लगा होगा, अगर मेरे पास पैसा होता तो मैं आपको उधार देता, ठीक है। दोस्तों हम सीखने वाले हैं हाइपोथेटिकल कंडीशन would की मदद से, ठीक है। इसके पहले हमने जस्ट एक वीडियो बनाया हुआ है, जस्ट इसके पहले एक वीडियो है जिसमें आपने ये सीखा हुआ है कि अगर मैं ऐसा होता, अगर मैं आपकी जगह होता, अगर मैं भोपाल में होता, अगर मैं सुमित होता, तो हमने इसके पहले क्या देखा था कि अगर मैं ऐसा होता। लेकिन अब हम क्या देखने वाले हैं, अगर मेरे पास कोई चीज़ होती, अगर मेरे पास एक बंदूक होती तो मैं उसको गोली मार देता, ठीक है। लेकिन ये दोस्तों फिल्मी डायलॉग है, मेरा नहीं है, ठीक है। हम देखें, अगर मेरे पास पैसा होता तो मैं आपको उधार देता, अगर मेरे पास पैसा होता तो मैं गाड़ी खरीद लेता। तो हम देखने वाले हैं कि अब मेरे पास अगर कुछ ऐसी होती, मेरे पास अगर किताब होती तो मैं उसको पढ़ता। तो हम क्या देखने वाले हैं कि मेरे पास क्या होता तो मैं क्या करता, ठीक है। देखिए काल्पनिक स्थिति है, है नहीं, हम कल्पना कर रहे हैं, ठीक है। तो कल्पना करने के लिए हम यूज़ करते हैं would का। बहुत सुंदर यूज़ है दोस्तों, would का यूज़ हम देखने वाले हैं, बहुत सुंदर यूज़ है। और would को कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं हम इसका और वीडियोस बनाएंगे, आपको बना के बहुत सुंदर तरीके से समझाने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो would का यूज़ सबसे पहले तो हम हाइपोथेटिकल कंडीशन के लिए करते हैं, काल्पनिक स्थिति के लिए। जैसे कि यहाँ पे हमने देखा if I had money, अगर मेरे पास पैसा होता, ठीक है, अगर मेरे पास पैसा होता तो मैं क्या करता। तो यहाँ पे आप लगा सकते हैं आई would lend you, मैं आपको उधार देता, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या लगाया, हैड, मेरे पास कोई चीज़ होती तो, ठीक है। If I had money, आप और सेंटेंस बना सकते हैं, if I had money I would, यहाँ पे लैंड की जगह कुछ भी लगा दें आप, जो काम आप करने वाले थे वो आप यहाँ रख दें, बस क्रिया चेंज कर दें और सेंटेंस बदल जाएगा, बाकी को तो आपको हाथ नहीं लगाना है, ठीक है। If I had money, same sentence practice के लिए, अगर मेरे पास पैसा होता I would buy the car, मैं कार खरीद लेता, ठीक है। If I had money I would help the needy, अगर मेरे पास पैसा होता तो मैं ज़रूरतमंदों की मदद करता। If I had money I would talk to him, अगर मेरे पास पैसा होता तो मैं उससे बात करता, ठीक है। देखिए भले हो सकते हैं सेंटेंस जमे ना, लेकिन प्रैक्टिस के लिए हमने सेंटेंस को बनाया है ताकि आप ढेर सारे सेंटेंस को बनाएं, बोलें और आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो सके। यहाँ पे आप चाहें तो मनी की जगह कुछ भी लगा सकते हैं, जैसे कि आप कह सकते हैं if I had time, अगर मेरे पास टाइम होता, if I had time I would come to you, I would come to your place. तो दोस्तों your place का मतलब भी बहुत सुंदर है, इसका मतलब है आपके यहाँ, ठीक है। प्लेस का मतलब जगह नहीं कि मैं आपकी जगह आता, no no, I would come to your place, मैं आपके यहाँ पे आता। My place मेरे यहाँ, your place आपके यहाँ, ठीक है। If I had time I would come to your place, I would definitely come to your place. आप चाहें तो डेफिनेटली का उपयोग भी, यूज़ भी कर सकते हैं, ठीक है। If I had time I would meet him, मैं उनसे मिलता। तो हमने कम की जगह बस कुछ भी लगा दिया। would के बाद आप वो काम कर दें, मीन्स रख दें जो भी काम आप करते, ठीक है, तो बस would के बाद आप रख दें। सिंपल फॉर्म में दोस्तों, सिंपल फॉर्म में ध्यान रखिएगा, कोई आईएनजी फॉर्म नहीं, कोई सेकंड फॉर्म नहीं, कोई थर्ड फॉर्म नहीं, आप केवल सिंपल फॉर्म रखेंगे। सिंपल फॉर्म नहीं समझ पा रहे हैं तो आप हमारा एक वीडियो देखिएगा, हमने क्रियाओं के लिए बहुत सारी वीडियो बनाए हैं। सबसे पहले क्रियाओं को समझिएगा, अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं तो वीडियो आप नहीं, मीन्स सेंटेंस आप नहीं बना पाएंगे। तो क्रियाओं के पांच रूप जो हमने बताए हैं सीक्रेट, उसके लिए आप वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है। तो I would meet him, मैं उनसे मिलता, केवल सिंपल फॉर्म आएगा भाई, याद रखिएगा। I would read this book, मैं इस किताब को पढ़ता। If I had time, अगर बस समय होता तो मैं इस किताब को पढ़ता, ठीक है। I hope आप समझ पा रहे हैं कि कितना आसान है तरीका। दोस्तों और भी चेंजेस आप कर सकते हैं, यहाँ पे आप टाइम की जगह कुछ भी रख सकते हैं या फिर आप यहाँ पे आई की जगह किसी को भी रख सकते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देखिए, इफ सुमित हैड, अगर सुमित के पास क्या होता, if Sumit had any problem, अगर सुमित को कोई भी दिक्कत होती, ठीक है, if Sumit had any problem he would tell me, वो मुझे बताता, है ना। तो किसी को भी आप आई की जगह यहाँ पे किसी को भी रख दें, सेंटेंस बदल जाएंगे, ठीक है। स्ट्रक्चर सेम है, स्ट्रक्चर बिल्कुल सेम है। यहाँ पे आप if Sumit had any problem, if Sumit had time he would come, अगर सुमित के पास समय होता तो वो आता, ठीक है। If Sumit had my book he would return, अगर सुमित के पास मेरी किताब होती तो मुझे लौटा देता, ठीक है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं। आगे देखिए, अब आप यहाँ पे तो आप चाहे कुछ भी लगा दें। If my colony had a garden, अगर मेरी कॉलोनी में गार्डन होता, ठीक है, तो if my colony had a garden I would go for a morning walk, मैं मॉर्निंग वॉक में जाता, ठीक है। If my colony had a garden I would go for a morning walk. If my colony had a garden I would play a lot, मैं बहुत खेलता। तो यहाँ पे आप कुछ भी लगा सकते हैं, कुछ भी, ठीक है। If I had a mango tree, if my house, if my, if my house had a mango tree, अगर मेरे घर में एक आम का पेड़ होता तो I would, अब मैं क्या करता, आप लगा सकते हैं आगे। I hope आप समझ पा रहे हैं। कुछ भी सेंटेंस जो आप बनाना चाहें बहुत आसान है, जो भी जिसके पास भी, if India had, if India had कुछ भी आप लगा सकते हैं। If my country had, you know, if my city had, ठीक है, if my friend had, if my father had a bike, अगर मेरे पापा के पास गाड़ी होती तो I would definitely come, है ना। I would learn, I would learn riding, driving, जो लगाना चाहें आप लगा सकते हैं, बहुत आसान है दोस्तों। आप हिंदी पे ना जाएं कि पहले हिंदी बनाना है फिर अंग्रेजी बनाना है, ऐसी कोई आवश्यकता नहीं है। बस आप would के बाद वो काम रख दें, ठीक है। यहाँ पे भी आप कुछ भी लगा सकते हैं। If I had, uh, time, uh, I would come, if he had time he would come, अगर उसके पास समय हो, if he had time, if he had money, है ना, if he had time he would come, अगर उसके पास पैसा होता तो वो आता। If my brother had time he would definitely come, वो ज़रूर आता। तो इस प्रकार से if I had money I would not let him go, मैं उसको जाने नहीं देता। If I had money, ठीक है, if I had money तो यहाँ पे नॉट लगा दें would के बाद चाहे तो, I would not let him go empty handed, मैं उसको खाली हाथ नहीं जाने देता। Empty handed, I would not let him go empty handed, मैं उसको खाली हाथ नहीं जाने देता। ठीक है दोस्तों, आई होप आप समझ पा रहे हैं, बहुत आसान है, आप बस इसकी प्रैक्टिस करें। और हाँ दोस्तों, आपके लिए खास आपके लिए बहुत सारे सेंटेंस आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, इतने सारे सेंटेंस आपको दिए जा रहे हैं ताकि आप प्रैक्टिस कर लें। दोस्तों इनकी, इनको ज़रूर बोलें, बार बार बोलें और लगभग एक हफ्ते तक आप बोलें और डेफिनेटली दोस्तों आपकी प्रैक्टिस अच्छी खासी हो जाएगी। और हाँ दोस्तों, एक बात और, यदि आपने हमारे वीडियो से थोड़ा भी सीखा है, आपको लगता है कि आपने थोड़ा भी सीखा है, तो आप हमारे चैनल पर यदि नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूल भूलें, ताकि इस प्रकार के ढेर सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ठीक है दोस्तों, और हाँ दोस्तों, लाइक शेयर जरूर करें। यदि आपके कुछ, आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हाँ दोस्तों, यदि वीडियो, ये वीडियो आपको कैसा लगा तो इस बात को भी आप कमेंट में, कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताएं, ताकि हमारा उत्साहवर्धन हो हो सके। कुछ नए वीडियोज़ और टॉपिक पे आप चाहते हैं कि हम बनाएं तो आप उस, उस बात को भी ज़रूर बताएं, ताकि हम ढेर सारे टॉपिक्स में वीडियो बना सकें, आपके टॉपिक्स पे हम वीडियो बना सकें। तो दोस्तों, अभी तक हमारे वीडियो को देखने के लिए आपका हृदय से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much. Jai Hind, Vande Mataram.